हम जानते हैं कि नेवला सांप को मार कर खा जाता है और इगल भी कई बार सांप को अपना शिकार बना लेता है इगल और नेवला दोनों ही सांप के सबसे बड़े दुश्मन है लेकिन दोस्तों क्या हो अगर इगल और नेवले के बीच लड़ाई हो जाए तो क्योंकि सांप त जिसका नेवला बड़े ही आसानी से शिकार कर लेता है लेकिन इगल आस्मान का राजा होता है जो कि अपने शिकार पर जपटने के लिए 125 से 200 माइल्स पर आवर की स्पीड से डाइव लगाता है तो क्या नेवला आस्मान के खुंखार पक्षी इगल के सामने टिक पाएगा आ एक वार में ही किसी भी जानवर के शरीर से उसका मास अलग कर सकते हैं वहीं नेवले की पकड़ इतनी मजबूत होती है कि जिसे छुड़ा पाना लगभग नामुम्किन होता है लेकिन इगल का इतनी उचाई से रफ्तार के साथ किया गया हमला नेवले को खत्म कर सकता है और ऐ ऐसी हालत में नेवले के पास भागने के अलावा और कोई दूसरा रास्ता नहीं होगा वैसे आपको क्या लगता है क्या इस लड़ाई में नेवले के जीतने के कुछ चांसे हैं या नहीं कमेंट करके जरूर बताना